कर्नाटक चुनाव में येदियुरप्पा सरकार गिरने के बाद BJP अध्यक्ष अमित शाह के प्रहार पर कांग्रेस ने पलटवार किया है। सोमवार को कांग्रेस सांसद आनंद शर्मा ने कहा कि BJP को विधायकों को चुराने में महारत हासिल है, लेकिन ऐसा नहीं कर पाने पर वह खिसियाई हुई है। अमित शाह के प्रहार पर पलटवार करते हुए आनंद शर्मा ने कहा कि खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे। कांग्रेस नेता ने आरोप लगाया कि कर्नाटक चुनाव में BJP ने साढ़े छह हजार करोड़ रुपए इस्तेमाल किया। BJP ने अपने प्रत्येक प्रत्याशी को 20 करोड़ रुपए दिए गए। 4000 करोड़ रुपए दूसरे दलों के विधायकों को खरीदने के लिए रखा। इससे पहले BJP अध्यक्ष अमित शाह ने कांग्रेस पर करारा हमला बोला और उस पर अपने विधायकों को बंधक बनाए रखने का आरोप जड़ा। शाह पर पलटवार करते हुए कांग्रेस नेता आनंद शर्मा ने कहा कि कांग्रेस और जेडीएस ने अपने विधायकों को BJP से बचाने की कोशिश की। BJP ने कांग्रेस के दो विधायकों को बंधक बनाकर रखा। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के चलते BJP वो नहीं कर पाई जो वो करना चाहती है। BJP कांग्रेस और जेडीएस के विधायकों को अगवा करने की फिराक में थी। कर्नाटक के राज्यपाल द्वारा सूबे की सबसे बड़ी पार्टी BJP को सरकार बनाने के लिए आमंत्रित करने के कदम को सही बताने पर भी अमित शाह पर पलटवार किया। BJP ने अरुणाचल में खरीद ली पूरी सरकार है। कांग्रेस कांग्रेस नेता शर्मा ने सवाल किया कि अगर सबसे बड़ी पार्टी को ही राज्यपाल सरकार बनाने के लिए आमंत्रित करते हैं तो गोवा और मणिपुर में BJP ने क्या किया? अरुणाचल में पूरी सरकार को ही BJP ने खरीद लिया। ये देश की जनता को मूर्ख समझते हैं। उन्होंने कहा कि अमित शाह को संविधान का ज्ञान नहीं है और अगर ज्ञान है भी तो वो संविधान का सम्मान नहीं करते हैं। किसी राज्य में सरकार बनाने के लिए बड़ी पार्टी होना जरूरी नहीं है, बल्कि दो तिहाई बहुमत होना जरूरी है। कर्नाटक चुनाव में BJP ने सरकारी तंत्र का किया दुरुपयोग। आनंद शर्मा ने आरोप लगाया कि कर्नाटक में चुनाव अभियान के दौरान BJP ने खुलेआम सरकारी तंत्र का दुरुपयोग हुआ। केंद्रीय एजेंसियां वहां गईं। BJP ने कांग्रेस के चुनाव प्रचार में बाधा डाला। कांग्रेस के 20 से ज्यादा प्रत्याशियों और उनके परिजनों को परेशान किया गया। आयकर विभाग की रेड डलवाई गई। प्रजातंत्र का दावा करने वाले अमित शाह की हकीकत सभी को पता है कि वो कितना लोकतंत्र का सम्मान करता है। BJP के पास दुनिया का सबसे बड़ा कार्यालय है। आनंद शर्मा कांग्रेस नेता शर्मा ने कहा कि अगर पैसे की बात करें तो BJP के पास ही सबसे ज्यादा पैसा है। दुनिया की सबसे ज्यादा पैसे वाली पार्टी BJP ही है। दिल्ली में BJP और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस का कार्यालय दुनिया का सबसे बड़ा है। कर्नाटक चुनाव में खर्च किए गए पैसे की हो निष्पक्ष जांच। आनंद शर्मा ने आरोप लगाया कि कर्नाटक चुनाव में BJP ने साढ़े छह हजार करोड़ रुपए खर्च किए। इसमें से प्रत्येक BJP प्रत्याशी को 20 करोड़ रुपए दिए गए। 4000 करोड़ रुपए दूसरे दलों के विधायकों को खरीदने के लिए रखा गया। उन्होंने कर्नाटक चुनाव में BJP द्वारा खर्च की गई धनराशि की जांच कराने की भी मांग की।
उन्होंने कहा कि BJP अध्यक्ष अमित शाह और पीएम मोदी की दोहरी जुबान और दोहरी मान्यता को हिंदुस्तान की जनता जान चुकी है। ये लोग बात तो भारतीय संस्कृति की करते हैं, लेकिन सुबह से शाम तक झूठ बोलते हैं। अमित शाह ने कहा कि कर्नाटक में कांग्रेस के खिलाफ जनादेश था, लेकिन हकीकत यह था कि यह गठबंधन के पक्ष में जनादेश था। कांग्रेस और जेडीएस पहले भी आ चुके हैं एक साथ। आनंद शर्मा ने कहा कि पहले भी जेडीएस और कांग्रेस एक साथ मिलकर सरकार बना चुके हैं। जहां तक जनादेश की बात है, तो साल 2013 से 2018 के बीच कांग्रेस का वोट प्रतिशत बढ़ा है। कर्नाटक में हमारे पास BJP से ज्यादा वोट प्रतिशत है। अगर कांग्रेस और जेडीएस का वोट प्रतिशत मिला दिया जाए तो BJP से 21 फीसदी ज्यादा है।